तो आज के लक्चर में हम जो सुपर्वाइजर पोस्ट का जो सलेबस है जेके एससबी की तरफ से जो आया है इसमें आपका स्पेशलाइजेशन पोर्शन जो सिक्स्टी मार्क्स का है इसमें मैरेज एक टॉपिक है आज के लक्चर में हम मैरेज को डिस्कस करेंगे और इस टॉपिक में हम मैरेज के रिलेटिड जितने भी चीजे हैं वो सारी पढ़ेंगे ठीक है कुछ टेर्मिनॉजीस है यहाँ पे symbols है उनको डिस्कस किया जाएगा marriage के terms क्या है different definitions ठीक है by the different thinkers ठीक है उसके बाद हम marriage के बारे में उसके यहाँ पर Morstan Filter Theory है हमारे पास love marriage या regulations of marriage क्या है ठीक है इन लाज को discuss करेंगे in detail and what is the structure of the topic क्या structure है मैंने किस तरह से इसको design किया है कि किस किस topic को हम कैसे पढ़ेंगे I will tell you ठीक है तो यहाँ पर मैंने beginning में structure लिख लिख लिया है what we are going to discuss in the marriage topic तो आज का lecture हम start करते हैं guys ठीक है तो यहाँ पर देखे यहाँ पर हमारे पास जो topic है इस तरह से design है marriage का जिसमें सबसे पहले हम marriage के बारे में थोड़ा सा introduction करेंगे clear तो मैं आपको topic बताऊंगा मैंने इस तरह से इस topic को design किया है सबसे पहले जैसे definition और इसका introduction पढ़ेंगे and thereafter we are going to discuss the marriage regulation and laws ठीक है फिर types of marriages हम पढ़ेंगे फिर function of marriage क्या है and thereafter we are going to discuss what are the different ways of acquiring the mate in the primitive societies जैसे primitive societies में क्या-क्या तरीके थे कि mates को acquire करने के जैसे marriage by probation था यहां probationary marriage बोलते हैं marriage by capture marriage by trial ठीक है उसके बाद आपका marriage by purchase and then marriage by service marriage by exchange marriage by elopment marriage by intrusion and marriage by mutual consent ठीक है तो सबसे पहले में आपको बताऊं अगर term marriage कभी को बार यह पूछ लिया जाता है ठीक है तो basically सबसे पहले यह marriage का जो term है यहां पे यहां पे क्या है यहां पे लिखा है maritier ठीक है यह एक latin word है यह provide करता है husband wife का relation ठीक है और इस से यह एक french word है marrier यह कहां से निकला है यह इस latin word से आया है और इस french word से marrier का मतलब क्या है to marry ठीक है इस से एक term निकली थी marriage marriage means यहां पे middle English में देखेंगे 1250 से 1300 C के दोरान यह word यहां इस्तमाल किया गया and finally that word has been emitted and modify कर दिया और एक term the marriage और आज के topic में हम इसी marriage को discuss करने जा रही है point is clear ठीक है अब कुछ symbols है जिस तरह से हम represent करते है kinship वेगेरा ड्रा करने के लिए अभी बताएंगे हम kinship बिल्कुल detail में पढ़ेंगे but थोड़ी से terms यहां पे use होती है जैसे हम जब laws और regulation को discuss करेंगे वहाँ पे इन चीज़ों का इस्तमाल होगा तो मैंने आपको यहाँ पे triangle बनाई है ठीक है यह man के लिए means male के लिए represent होता है circle आपका woman के लिए होगा equal to का sign होगा वो marriage को represent करेगा यहाँ पे इस तरह का sign जो है इस तरह का sign यह connecting siblings को बताता है अगर sign इस तरह का मिले यह twins को बताएगा और उसके बाद आपको अगर sign इस तरह का होगा यह unspecified sex है ठीक है उसके बाद हमारे पास यहाँ देखेंगे अगर इस triangle में ऐसे line ड्रा कर दी जाए उसका मतलब man dead है ठीक है अगर इस circle में भी line ड्रा कर दी जाए ऐसे बीच में काड़ दिया जाए तो woman dead हो जाती है और यहाँ पे equal to का sign में अगर cross मार दिया जाए जैसे यह marriage थी यहाँ पे और यहाँ पर diverse हो गया ओके guys तो इन के साथ यहाँ पे हम discuss करेंगे चलिए उसे आपको marriage के बारे में यहाँ पूछ सकते ही जैसे यह दे दिया वो name the social institution which socially approved the way of sexual satisfaction आप उस social institution को क्या कहेंगे नीचे लिखा होगा family कहते हैं नीचे लिखा होगा kinship कहेंगे नीचे और कोच यह custom कहेंगे या और marriage दिया होगा अगर ऐसा social institution जो एप्रूट करता है sexual satisfaction को socially उस social institution को हम marriage कहते हैं अगर ऐसा social institution का नाम बताऊँ जिसमें union होता है union किसके between two or more person of opposite sexes ठीक है opposite sex ठीक है opposite sex means male and female तो यहाँ पे उस social institution को हम marriage कहते हैं legitimate relation है not only include the sex but also the other privileges other privileges means बाकी भी responsibilities है एक दूसरे के प्रती ठीक है तो उस social institution को भी हम marriage कहेंगे social union our legal contract है between the people that creed that creeds that creeds kinship जो kinship को kinship को kinship करेगा उस social institution को भी marriage कहेंगे ठीक है तो यह अलग-अलग terms है और आप देखोगे objectives में अलग-अलग तरीकु से इसको पूछा गया जाता है तो मैंने यहाँ पर कोशिश की है जितने भी terms है जितने भी keywords है उनको include करने की यहाँ पर ताकि आपको exam में किसी भी चीज का hurdle face न करना पड़े अच्छा अब मैंने यहाँ पर kinship यूज गया guys देखो मैं kinship बहुत अच्छी तरह से आगे detail में पूरा एक chapter kinship के related है उसको पढ़ेंगे लेकिन यहाँ पर मैं आपको बता दूँ एक legal contract मैंने बोला है between couples इसलिए ताकि वो create कर सकी kinship अब kinship क्या होता है एक relation by bonds होता है ठीक है वो relation कैसे जैसे bullet से relation father का son के साथ daughter के साथ ये bullet relation mother का daughter के साथ son के साथ ये bullet relation है अच्छा उसके बाद relation by bonds अगर marriage से होगा husband और wife का relation बनता है marriage से ठीक है न तो तब ही husband wife कहलाते हैं जब marriage होगा clear तो that is also kinship अच्छा उसके बाद social bonds से भी होता है socially भी bond होते हैं लोग जैसे कोई कलब बना दिया कोई association बना दिया तो एक मतलब हम कह सकते हैं एक na togetherness एक feeling होती है एक दूसरे के प्रती ठीक है वो bond भी kinship का ही एक तरीका है समझा गया यहाँ पे तो यह था kinship इसको हम आगे detail में पढ़ेंगे politics clear अब उसके बाद हम आ जाते हैं यहाँ पे और कुछ terms definitions हैं मतलब हम कह सकते हैं उसका marriage के terms को किस तरह से हमें पूछा जा सकता है एक ऐसा social institution in which जिसमें male and female get right of mutual relationship एक दूसरे के साथ relationship में एक हक मिलता है उनको किस किस term में economically socially and biological sphere में देखो guys अगर economics economically देखेंगे न यहाँ पे economic का मतलब है आपको एक दूसरे का मतलब आपके expenses एक दूसरे का अगर literally meaning देखेंगे तो क्या है एक दूसरे के expenses bear करने एक दूसरे के प्रतिखाया रखना है एक social relation बनता है आपके बीच एक biological sphere biological sphere means एक biological need है ठीक है जैसे पहले हमने देखा एक यह क्या है sexual relation को आपको एक authority देती है एक recognition देता है तो यह भी term आपको ऐसे पूछा जा सकता है socially recognized intimacy between husband and wife husband और wife का बीच में जो intimacy होती है उसको socially recognize कोन करता है वो marriage करती है legally and socially sanctioned union है between men and women तो देखो हर term में तकरिबन same same ही meaning तो same निकलेगा लेकिन अलग-अलगे तरीकों से पूछा जा सकता है तो इन keywords पे आपने ध्यान देना है तो ये था थोड़ा सा अब आजाते हम इसके definitions पे अगर definitions की बात करेंगे देखो definitions की बात करेंगे अगर यहां पे तो definition में हम सबसे पहले यहां देखेंगे क्या है सबसे पहले मैंने according to Horton and Hunt के मताबिक में ने दी है उसने क्या बता है marriage is a approved social pattern where the two or more person established family तो देखो मैं आपको बताऊँगा definition थोड़ी critical होती है लेकिन हमें उनके keywords पे ध्यान रखना होता है marriage एक approved social pattern है ठीक है approved social pattern किसके two or more persons के बीच में ताकि वो एक family को establish कर सके ठीक है तो यहां पे आपने देखना जब भी Horton Hunt का concept आए ध्यान रखना है यार वो socially approved किया है social pattern को ताकि वो family establish करें इन तीन keywords पे आप ध्यान रखोगे you will get the definition of marriage by Horton and Hunt ठीक है Malanowski ने दिया था contract दिया for the production and maintenance of children किसकी production children की किसकी maintenance children की आप production करोगे children की ठीक है लेकिन उस production के बाद it's your duty यह अपका फर्ज बनता है उनकी maintenance करना तो यह definition दी थी Malanowski ने marriage की अब अगली definition अगर हम देखना चाहते हैं तो अगली definition हमारे दी है Western Mark ने Western Mark ने क्या definition दिया है देखो इसने बोला है relationship of one or more men to one or more women which is recognized by custom and laws ठीक है custom and law जो custom और law recognize करेगा एक relationship किसके बीच में एक मर्द एक औरत एक से जादा मर्द एक से जादा अर्तू के बीच में ठीक है आगे देखो कि नहीं अलग-अलग types की marriage होती है polyandry, polygammy तो वह सारा clear हो जाएगा आपको है ना one or more women या one or more men के बीच में इसने यहाँ पर time को यूज किया तो क्या है एक relationship है किसके बीच में one or more women के बीच में recognize करेगा recognize किसके ठोर recognize होता है customs and laws means society में approved होना चाहे society यह नहीं मानी चाहे यह चीज़े जो है वो social norms के खिलाफ है यह social norms के खिलाफ नहीं होना चाहे ठीक है तो यह थी definition किसकी west mark की ठीक है अब बात करते हैं अगली definition अगली definition JP Modoc ने दी है JP Modoc जो है उसने क्या बोला यह universal institution है कौन marriage that involves जिसमें क्या होता है residential cohabitation residential cohabitation means आप एक छट के नीचे रह सकते हो ठीक है आपको कोई नहीं बोलेगा भाई आपका ठीक हो रहे रहे हो because you are socially approved by a social institution that is known as marriage through marriage you can live together ठीक है no one can challenge you ठीक है उसके बाद economic cooperation it is your duty because of this marriage this social institution you are bound to each other you will bear the expenses of each other उसको हम economic cooperation कहेंगे आप एक दूसरे के खर्चे का खाया रखोगे एक दूसरे के बिमारी में एक दूसरे का खाया रखना है एक दूसरे के expenses को एक दूसरे का corporate करना है and next one is the formation formation किसकी करनी है एक nuclear family की ये JP model की definition है guys मैं बताऊंगा nuclear family क्या है suppose करो ये एक male है मतलब woman है इसको एक शादी हुई woman के साथ ये इनके क्या है ये इनके offspring है ये इसका बेटा है ये इसकी बैटी है ठीक है अब suppose करो एक बैटा दो बैटे भी हो सकते एक बैटी दो बैटी या एक बैटी यहाँ बैटी है या अलग बात है ठीक है इसको हम nuclear family कहते है तो आगे हम बिल्कुल family में हम बिल्कुल complete मतलब एक long way में discuss करेंगे nuclear family क्या है joint family क्या है पैट्री लोकल जो है या मैट्री लोकल जो है lineage क्या different तरीके से हम family को discuss करेंगे बस just यहाँ में आपको समझाना था इसकी definition को तो यह keywords आगे एक residential cohabitation है universal institution है जिसमें involved होता है कि आप residential cohabitation कर सकते हो economic cooperation कर सकते हो एक दूसरे के साथ और formation of nuclear family करोगे point is clear यह जेपी मॉडॉक की definition है अब next definition है Anderson and Parker ने दी है Anderson and Parker ने क्या बोला है किस तरह से social institution means marriage को define किया है इसने बोला sanctioned by society and durable bond होता है between किस के बीच में one or more male and one or more female established to permit gay man की वोड है एक तो sanctioned by society है durable bond है और दूसरा यह permit करता है क्या permit करता है एक sexual relation को for the parenthood यह parenthood क्या होग है parent मतलब parenthood का मतलब होता है parents in state of bearing child in state of bearing of spring ठीक है तो parenthood को sexually sexual relation जो होगा in order to acquire the parenthood that is approved by a social institution that institution is known as marriage तो यह कुछ definitions थी मैंने अपना best try कि आपको तकरेबन keywords पे focus करने कि ताकि आपको यह clearance आ जाए अब एक term छोटी सी आती है ध्यान दो यहाँ पे हमने अभी तक different definitions पढ़ी ना guys अलग-अलग thinkers ने अलग-अलग तरीकों से definition दी है अब यहाँ पे देखते हैं क्या कोई भी definition universally approved है या कोई एक definition है बस उसी definition के मताबिक पूरे समाज में पूरे world में हर section में हर community में marriage उसी तरीक से होती है नहीं guys कुछ cases मेंने थोड़े बहुत यहाँ पे आपको दिखाए ताकि इससे आपको clarity बन सके हमने देखा देखो क्या है universal means every human society has institution of marriage आपको पता है ना कि marriage through the world जो है अभी ठीक है marriage के जरिये ही मतलब आपका क्या है हम कह सकते हैं races आगे बढ़ रही है लेकिन आप देखोगे इस marriage में cultural variation आती है cultural variation cultural variation का मतलब how to marry शादी के तरीके क्या है किस तरह से शादी करनी है ठीक है शादी से पहले क्या मतलब provisions होते है फिर उसके बाद आपके क्या एक दूसरे के प्रति क्या rights है क्या duties है ठीक उसके बाद whom do they marry किस के साथ आप शादी कर सकते हो किस के साथ शादी नहीं कर सकते हो किस के साथ शादी करना socially approved है ये नहीं है ना अपनी मर्ज़े से जिसके साथ मर्ज़े आई यहाँ पे क्या है among bills बेल देखेंगे क्या है tribal group है राजिस्थान का guys जब वहाँ पे holy का festival होता है holy का festival होता न वहाँ पे क्या होता है जो young men और young women जो होते हैं वो dance करती है यह देखो मैंने दिखा है यहाँ पे क्या है वो एक यहाँ पे यहाँ पे कोई pool यहाँ ट्री होगा उसके बिल्कुल top पे क्या करेंगे coconut piece और with jaggery उसको साथ attach कर देते हैं यहाँ पे बांदेंगे अब क्या होता है यह जो यह जो अंदर है यहाँ पे है अब इसके बाहर वाला यह जो circle है यह women's का होता है यह किसका होता है women's का होता है यह क्या करता है इनका मकसद होता है इस pool को protect करना protect करना और main को assigned क्या होता है यह main जो होते हैं यह बाहर जो हैं इनको assigned होता है कि भाई आप अंदर जाके अंदर जाके आपने जाना है अंदर जाके इस pool पे मतलब यहां पर बांदया हुआ है जो coconut piece और जैगरी इसको तोड़ना है अब women's इनको resist करेंगे इनको रोकेंगे लेकिन यह हर एक आदमी की यहां पर कोशिश रेंगे लेकिन यह ध्यान रखना यह men कोंसे men और women जो young होते हैं means unmarried होते हैं अब सभी कोशिश करेंगे इन में से जो बंदा यहां पर इसको तोड़ देगा फिर उसको एक option दिया जाता है कि भाई आप चूज करो यह जितने भी unmarried women's है यहां पर इसके साथ आप शादी कर सकते हो अपनी choice की ठीक है जिसको select करेगा फिर वो औरत वो लड़ की वो unmarried woman जो है वो इस men के साथ शादी करेगी क्या अब मुझे बलो guys क्या यही तरीका है हर जगा शादी करने का नहीं न यह तरीका हर जगा acceptable नहीं है अब यह एक particular community है यह particular tribal group है यहां पे इस तरह से शादी की जाती है point is clear लेकिन क्या यह हर जगा है not applicable to the all society है न तो यहां से ही पता चल गया है बाई कोई भी एक particular तरीका कोई भी एक particular provision किसी भी मतलब that is not universal that is not universal point is clear ठीक है अब उसके बाद देखेंगे और एक मेने थोड़ा यहां पे आपको यहां पे जिकर किया है यहां पे एक चीज है जैसे नियर साफ मालबार कोस्ट आफ इंडिया है वो polyandry accept करते हैं अभी पढ़ेंगे polyandry polygammy क्या होता है सारी चीज़े डिसकस करेंगे बस यहां पे आपक यह आपको hint देना था कि universally accepted है या नहीं होती है clear हर एक definition हर जगा fit है या नहीं है clear अब यहां पे क्या है husband और wife शादी करने के बाद अलग अलग रहते हैं और न कोई nuclear family का concept होता है इनको और न economic cooperation एक दूसरे के साथ करते हैं point is clear लेकिन ऐसा कि सारी communities में सारे sects में या हर जगा है नहीं यह तरीका prevalent हर जगा नहीं है अचा यहां पे मैंने एक modest and filter theory है guys इसमें क्या होता है how to select the mate आप अपना partner किस तरह से select करोगे और यह देखोगे if you will see this is prevalent into मतब हर community में इसी तरह से होता है जैसे क्या होता है सबसे पहले वो field of eligible देखता है बैद देखेगा मैंने किस area मे है मैंने city वाले area में शादी करनी है मैंने अपनी district में ही शादी करनी है अपने country में और या पॉरण country में करनी है दूसरी state में करनी है जब वो possible option ढून लेगा फिर उस state का select कर देए ठीक है भाई हैं इस इn Do काम के लिए यहां पर फिर Dेखते हैं भई इस में जब स्टेयट में करने है कौन सी डिस्टिक के अंδर करनी है फिर कیکनसी कृम्यनियटी में करनी है कौनसी कास्ट में करनी है देखो क्यास्थ कास्ट वेगरा नहीं हमने है मतलब ऐसा नहीं है कि ये लेकिन हम लोग अभी प्रविलेंट है कुछ की फलानी कास्ट में नहीं करने हाइपो हाइपर गैमी हाइपो गैमी जब पड़ोगे अपना अपर कास्ट लवर कास्ट में कैसे होते ही है शारिया ठीक है तो यहाँ इन दो कामों के लिए एक मिडल मैन होता है जब ये मिडल मैन का काम खतम हो जाता है यहाँ पर मिडल मैन बिचारा ढून के देता है हाँ भाई फलानी जगा जाओ ये वे उसके बाद क्या आ जाता है नेक्स्ट ऑफशन यू यू सीधा है अट्रक्शन फिल्टर अपके पैरंट्स जाएंगे यहाँ जिसके होगी वो डिरेक्ट भी जाता है देखनी अब वो देखेगा ठीक है इसका अपरेंस ठीक है जज्जमिन्ट करेगा ठीक उसके बाद उसके बाद होमोगेमी फिल्टर आ जाएंगे मतलब आप देखेगा एज में ज्यादा डिफरेंस तो नहीं है अगर एजुकेशन पढ़ा ल फिर आप देखोगे compatibility filter में क्या देखोगे आप उसकी आदतू को देखोगे उसके attitude को देखेगे उसके values को चेक करोगे उसके norms को चेक करोगे ठीक है क्या इसका तोर तरीका उठना बैटने के तरीका कि इसका सलीका कैसा है जब ये भी चेक कर लोगे then trial filter means सारे ये अपने चे है आप लोगों की knowledge में क्या है क्या सही रहेगा क्योंकि देखो ये marriage एक ऐसा decision होता है ये life में एक बार लिया जाता है ठीक है तो इसलिए इन चीज़ों का चेक करोगे जब ये decision के लिए हो जाएगा हाँ ऑके है सब कुछ हो को होगा then you will marry और फिर marriage अपका आ जाएगा तो य तो यहाँ पर थोड़ा सा यह steps याद रखना क्या पता कभी डाल देंगे examiner इस तरह से डाल सकता है examiner कि इस तरह सकता है कि examiner डाल सकता है इस तरह से यहाँ पर आपको examiner इस तरह से भी डाल सकता है इसको कि भाई चलो देखो इसको चेक करो order में बताओ कौन सा filter कब आएगा sequence में बताओ ठीक है तो इस तरह से इसको आप याद कर लीजे यहाँ आप बताओ भाई habit attitude value कौन से filter से चेक करोगे compatibility filter से चेक करोगे क्या वो attraction filter से चेक करोगे क्या वो decision filter से चेक करोगे तो यह मेने keywords इसके साथ-साथ यहाँ पर mention किये हुए हैं ओके ठीक अब आता है हम laws of marriage पे अब किस पे आते हैं laws rules and regulation क्या तरीके हैं क्या laws है हमारे पास जिन से हम यह decide करते हैं कि यह ऐसी marriage होगी किस type की marriage क क्या कहेंगे types देखो guys यहाँ पे ऐसा नहीं आप सोचना है यह हमारे types of marriage है these are laws and regulations these are laws and regulation means rules है marriage के rule है ठीक है जैसे आपने endogamy endogamy exogamy की ठीक है तो इनके अगर broad heads देखेंगे जैसे prescriptive ठीक है provincial proscriptive यहाँ पे आपके other rules आते हैं तो यह कुछ laws है इन laws को हम पढ़ेंगे किस law म marriage को क्या केहेंगे clear point is clear तो यहाँ पे सबसे पहले हम वी आर गोइंगर देखेंगे तो यहाँ पर देखो प्रिसकेप्टि में आप देखोगे endogamy होती है और exogamy होती है अगर prevention में अगर नहीं आपको बोला ना hyper means higher caste में hyper means lower caste में और हिंदू सोसाइटी एनलोमा कहते हैं इसको और इसको हम हिंदू सोसाइटी में पैठिलोमा कहते हैं ठीक है यहां पर यह है ओके तो यह वाली चीजें हम यहां पर डिसकर्ट करेंगे चलिए डिसकर्स करते हैं प्रिस्पेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् बढ़ेंगे न एक का मतलब होता है उसलिए में क्यों किया जाते हैं कुछ रीजन तो होगा इंडोगेमी करने का वहाँ पे cultural variation आ जाता है ना ठीक है तो acculturization हो जाता है आपने sociology में पढ़ा होगा acculturization हो जाएगा different cultures का एक mixing हो जाएगा यहाँ पर point is clear ठीक तो उसके बाद जैसे हमारे पास tribal endogamy मिलेगी कास्ट endogamy मिलेगी टोटा मोलिटर endogamy मिलेगी अब देखो endogamy का एक तरीका और भी reason में ने लिखा cancer of magic जैसे एक myth होता था प्राने जमानों में यह सोचा आज भी कुछ societies में इससे सोचा जाता है ठीक है thorough of tarahi जैसे यह हमारे पास एक tribe है यहां पे यहां पे आप देखोगे thorough of tarahi क्या करते हैं यह यह बोलते हैं बाई अगर आप बहार वाली बहार मतलब endogamy मतलब exogamy करोगे किसी दूसरे group में outside the group शादी करोगे तो उनको खत्रा होता कि जो woman होती है वो woman क्या कर सकती है उनको black magic मिन्स काला जादू कर सकती है ठीक है न को जादू वगेरा कर देगी उसको उनको कर देगी उनके family members को कर दी मतलब एक मित है ठीक है तो इसलिए प्रेफर किया जाता है endogamy करने का एक एक तो reason यह था cultural हमने क्या देखा cultural identity को maintain रखना चाहते हैं अब next next है exogamy exogamy में देखोगे अगर यह term जो है वो maclinon ने दी है marriage outside the particular group मेंने p group रिखाया गाई इसका मतलब है particular group अपने particular group से बाहर शारी करेंगे toda clan of exogamy एक example है इसका अभी इसमें क्या reason है एक general reason माना जाता है harmful health effects in breeding prevalent मतलब harmful health effects कुछ देखते हैं कि भाई अगर within the group की आ जाए कुछ genetic variation आ सकती है ठीक है तो यह एक reason है इसका ओके यह थी हमारे पास endogamy और exogamy का अब हमारे पास preferential rules देखेंगे अगर guys preferential rule में क्या होता है अगर preferential rule देखोगे preferential rule क्या हो करता है prefer करेगा for certain categories को फलानी categories में आप शादी करोगे फलानी categories में आपके शादी नहीं करनी है जैसे सबसे पहली टाइप हमारी आ जाती है cross cousin marriage cross cousin marriage क्या होता है between the cousins होगी whose parents are brothers and sister मतलब cousins के बीच में शादी होती है लेकिन उनके parents आपस में भाई बहन है ठीक है भाई बहन है तो यह होती है cross cousin marriage अब इस cross cousin marriage में अगर आप देखोगे तो cross cousin marriage में यहाँ पे देखो मैं यहाँ पे आपको डरा करके बताता हूँ यह देखो यह दो कपल्स है ओके यह इनके आगे offsprings एक बेटी इसकी है इनकी यह और यह इनका बैटा है ओके आप बैटे के भी शादी होती है ठीक है और बेटी ने भी शादी कि फिर उनके आप स्प्रिंग सोए मिने सुनके बचे हुए यह इसकी बेटी है और यह इनका बैटा है बैटा ठीक जादी है फिर इन्होंने क्या-क्या अपने बच्चु की शादी करवाई तो जब आपने बच्चु की शादी करवाई ऐसे marriage को हम cross cousin marriage कहते हैं point is clear अब cross cousin marriage भी दो तरीकु का होता है एक तो PCCM बोलते हैं ठीक है PCCM तो PCCM का मतलब होता है यहाँ पे paternal cross cousin marriage और MCCM का मतलब होता है maternal cross cousin marriage मैं आपको बताऊँगा देखो आभी मैंने यह diagram ड्रा की नहीं मैंने बोला था यह male के लिए होती है और यह female के लिए होती है अब मैं क्या कर रहा हूँ अगर इस diagram के अंदर बिल्कुल black कर देता हूँ shade कर दूँगा पूरा ठीक है अब यह मतलब हो जाता है भाई हमने यह जो kinship ड्रा करनी है वो इसको reference मान के ड्रा करनी है point clear देखो मैं समझाता हूँ p.c.c.m paternal cross cousin क्या होता है कि father's sister's children यह क्या कर रहा है यह लड़का यह अपने father की sister जो थी उसकी बेटी के साथ शादी कर रहा है हाला कि शादी तो इसने भी की शादी तो guys इसने भी की ना शादी तो इसने भी की इसके साथ लेकिन हमने reference इसको माना इसने मैंने इसको shade कर दिया है यहाँ पे और इसको एक term दिया जाता है नाम इसको ego कहते हैं क्या कहते हैं guys ego अब समझ आया ego का मतलब क्या है कि जिस person के respect में आप kinship रहा करते हूँ तो यह क्या कर रहा है fathers, sisters, children के साथ शादी कर रहा है अगर अगर मैं क्या करता हूँ अभी मैं नीचे दिखाता हूँ आपको ताकि comparison में आपको clear आ सके हाँ यहाँ आपका mccc है maternal cross cousin marriage अब देखो शादी वहीं से ही हो रही है maternal cross cousin marriage क्या है यहाँ पे maternal cross cousin marriage में क्या हो रहा है यहाँ पे आप mothers, brothers, children के साथ शादी कर रहे हूँ mothers, brothers, children अब क्या होता है यहाँ पे देखो यहाँ पे आपने क्या क्या यह इसकी मा है और ये इस क्या भाई है ठीक है अब mother's brothers children मा के respect में बात हुई न यहां से ठीक है उपर क्या था इसका father के respect में बात हुई थी तो थोड़ा सा यहां पे sense change होता है बस शादिया तो इन दोनों की बीच में हो रही है शादी तो cross cousin ही है लेकिन एक तरीका अगर आप मामू की बेटी के साथ शादी करोगे तो उसको हम क्या कहेंगे maternal cross cousin marriage अगर आप अपनी पूफी की बेटी के साथ शादी करोगे तो पूफी की बेटी के साथ जब शादी करोगे then it is called paternal cross cousin marriage point is clear बस इतना मैंने बिल्कुल simple language में आपको बोल दिया तो मैंने आपको बोल दिया जिसके reference में बात किये जाते हैं उसको हम डार कर देती हैं उसके बाद कहां कहां ये cross cousin marriage जो है cross cousin marriage जो है ये कहां कहां मतलब prevalent है जैसे कुछ tribes है गोरूज, दगोरूज, दखासी, दखासी, दखुकी, दख्राबी, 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 ये सारी ट्राइप्स कहां है northern eastern region of India में है mostly in Megalya में देखेंगे आप इनको ठीक है और भी northern eastern states में मिलेंगे बट जादा तर यहां पे है उसके बाद आप देखोगे अगर north and central Asia में north and central Asia में देखोगे यहां पे भी ये cross cousin marriage prevalent है साइलोन आप शिरिलंका में यहां पे भी आपको cross cousin marriage है अस्टरिया में, south and east africa में यहां पे भी cross cousin marriage है clear अब ये cross cousin marriage अगर देखेंगे इसकी और दो forms होती है forms means types मतलब किस तरह से देखो कैसे है symmetrical cross cousin बोलते हैं यह symmetrical cross cousin होता है symmetrical का मतलब होता है गाईज देखो इसकी शादी होगे इसके साथ तो एक family की शादी अब क्या है ये वला भी इसके साथ शादी कर सकता है ठीक है दोनु फेमिल्यों में एक exchange टाइफ हो गया है इसके मतलब यहाँ है इस family की ने क्या क्या अपने बेटी की शादी इनकी बेटी के साथ कराई लेकिन अपनी बेटी की शादी भी इसी family में करवाई तो इसको कहते हैं bilateral cross cousin marriage दोनु जैसे आप मामू की बेटी के साथ शादी कर सकते हो वो भी अपनी पूफी की बेटी के साथ शादी कर सकता है point is clear ठीक है इसको कहेंगे हम symmetrical या bilateral दोनु तरफ से अगर रिष्टा allowed एक तरफ से है suppose गो अपने क्या क्या भाई ठीक है इसने शादी यहां कर दी अब क्या है marriage यहां से यह इसके साथ शादी नहीं कर सकता है unilateral जिसको हम कहेंगे allowed either PCCM और MCCM ज़रूरी नहीं है कि यह वाला भी शादी करेगा यह वाला भी possible है लेकिन one way होगा अब यह शादी पॉसिबल नहीं होगी तब point is clear ठीक है PCCM करो यहां MCCM करो लेकिन मकसद यह है bilateral नहीं होगा अगर जहां पे PCCM PCCM और MCCM दोनों valid है उसको हम symmetrical cross cousin marriage कहेंगे point is clear guys ठीक है ठीक है चलिए अब reason क्या है कुछ ने कुछ वजवात तो होती है ताकि balance रखते हैं against the high bride price अब देखो बिल्कुल family एक दूसरे के साथ आरेडली connection में आरेडली relatives हैं एक दूसरे के तो भावनाओं को समझते हैं आज के दौर में मुश्किल है और यह एक बहुत मैं के सकता हूँ यह एक social crime है यह एक social crime है क्या है एक social crime कि भाव हम यह जो दहेज वेगेरा का महर का इतना बड़ा concept रखते हैं जिसकी वज़ा से हमारी बेहनी हमारी बच्या जो है वो बहुत age तक शारिया नहीं होती हैं उनकी जादातर उन family के लिए मुश्किल है जो काफी गरीब family है वो effort ही ने कर सकती हैं तो इस social crime को खतम करने के लिए तो इनको कहीं न कहीं यह खोब भी होता है एक balance बना रखते हैं high bride price नहीं मिलेगा ठीक है गौनेट्स आप मधिया परदेश जो है चलिए अब हम बात करते हैं parallel cross cousin marriage की parallel cross cousin marriage में क्या होता है देखो गाइस उपर भी cross cousin marriage हो रही थी लेकिन क्या था एक भाई था दूसरी बहन थी अब यहां दोनु भाई होंगे दोनु भाई अपने बच्यों की शादी करवा सकते हैं या दोनु बहने होंगे यहां पे अपनी बच्यों की शादी करा सकते हैं ठीक है तो marriage between the children of siblings of same sex चाहे वो male हो चाहे वो female हो दो brothers होंगे ठीक है तो वो आपने बच्यों की शादीया करवाते हैं आगे और दो बहने होंगे वो भी अपने बच्यों की शादीया करवाते हैं उपर क्या था एक भाई था और दूसरी बहन थी फिर उन्होंने अपने बच्यों की शादीया करवाई थी cross हुआ ठीक है यहां पे cross नहीं हो रहा है यहां male male के साथ और female female जो है आपस में अपने बच्यों की शादीया करवाते हैं point is clear I think बिल्कुल clear concept हो चुका होगा diagram से और भी clear हो जाएगा यहां पे थोड़ा सा यह गज़ देखना यहां पे यह link है हमारा यहां पे triangle है हमारी यह भी triangle है हमारी तो यहां पे क्या आगया हमारा अब देखो marriage between करेंगे यह दो couples हैं इनकी बेटी आई ही दो है अब इन्होंने अपने बेटीयों की शादी करवा दी करवा दी न अब उनके बच्चे हुए तो उन्होंने बच्चों की शादी करवा दी अब देखो बेहने ही दो थी न same sex था यहां पे तो इसलिए इनको हम parallel cross cousin marriage कहेंगे मैंने नीचे भी दिखाया यह देखो यह भाई दोनु है यह कहा है यह भाई है दोनु दोनु भाई है तो इन्होंने अपने बच्चों की जब शादी करवाई same sex है ठीक है parallel cross cousin marriage इसलिए इनको कहेंगे point is clear ठीक है तो इस parallel cross cousin marriage में हो गया जैसे यह कहां कहां prevalent है यह आप देखोगे यहाँ पे अरब में Muslim of India में रियंक सावतरी पोरा कुर्द of Eastern and Southern तर्की में यह prevalent है इस type की marriage अब उसके बाद हम देखेंगे और एक type की marriage होती है sororate कहते है sororate man is obliged to marry the sister of his deceased wife sister of his deceased wife अब देखो एक बंदा था यहाँ पे यह couples है यह इसका बेटा है यह इसकी बेटी है एक बेटी और दो बेटी ठीक है अब इसने क्या किया इस बेटी की शादी पहले करवा दी इसके साथ लेकिन देखो मैंने लाइन मार दी अनफार्चुनेटली इसकी डेथ हो जाती है अब यह जो परसन हो है इस परसन को इसकी sister के साथ चादी करने पड़ी की इसको sororate type of marriage कहेंगे अब यह sister younger भी हो सकती है यह sister इसकी elder भी हो सकती है सुरोरेट मैरेज को समझ रहें तो मैंने आपको बता दिया कि यह वाली जो है अगर यह elder होगी तो उसको हम क्या कहते हैं गाईज उसको हम senior सुरोरेट कहेंगे अगर younger sister के साथ चादी करता है यह तो उसको हम junior सुरोरेट कहेंगे ठीक चलिए तो यहाँ पे अब और एक type of marriage जो हमारी आती है मतलब और एक rule है rules है तो आगे पढ़ेंगे इसे लेकिन और एक rule है हमारे पस जो law है वो बोलता है liberate type liberate type अच्छा यहाँ पे मैं एक चीज़ आपको बताना था यहाँ पे यहाँ पे कभी को बड़ टर्म आ जाती है ऐसे बताओ कि इस sorate में sor जो word होता है वो किसको represent करता है वो sister को represent करता है यह चीज़ धिया लखना अब यहाँ पे इसी तरह से liberate देखेंगे liberate में यहाँ पे अगर liver होगा तो किसको represent करेगा वो represent करेगा किसको वो represent करेगा ब्रदर को ठीक है liberate में custom in which the woman is obliged to marry the brother of her deceased husband देखो diagramatically clear हो जाएगा यह couples है यह इनके बेटे है एक बेटा और दो बेटे इस बेटे की शादी इसके साथ हुई ठीक है unfortunately इसके death हो जाती है अब यह जो अवरत है यह वाली इसको she is obliged to marry with the with what with the brother of our deceased husband तो इसके साथ इसको शादी करनी पड़ीगी अब इसमें भी liberate में भी junior और senior होता है अगर वो उसके elder brother के साथ शादी करती है तो उसको हम senior liberate कहेंगे अगर वो younger brother के साथ शादी करेगी तो उसको हम junior liberate कहेंगे तो senior liberate means elder brother के साथ शादी अगर होगी और junior liberate means अगर उसके younger brother के साथ शादी होगी ओके फिर देखेंगे यहाँ पे यह वाली marriage कहां कहां prevalent है तो देखोगे अगर यहाँ पे यहाँ पे यह वाली marriage जो है the cookies the nagas the krabbies the muslims of India also the native of Australia यहाँ पे यह marriage prevalent है यहाँ पे यह marriage की जादी है junior liberate particularly naga, krabbies Australian में और senior liberate boomjis of Urisa the hoes and the turks ठीक है तो यह कुछ tribes के नाम में ने example दी है यहाँ पे इस टाइप की marriage यहाँ पे होती है now the last आज की lecture का जो last हमारा content है वो है uncle niece marriage uncle niece marriage क्या होती है यहाँ पे क्या होता है uncle niece marriage को evanculate marriage भी कहते हैं क्या कहते हैं evanculate marriage marriage with the parents sibling अपने parents के siblings के साथ शादी करना ठीक है ही आजाती है point clear in some evanculate marriage prohibited by law यह law में prohibited है कुछ यह ठीक है permitted लेकिन कहां कहां permitted mostly it is prohibited but in some areas it is prevalent it is allowed it is permitted and वो areas के हैं जिसे Norway है जिसे चिल है Argentina है Canada है Finland है Netherlands है Russia है illegal है यह कून यह uncle niece marriage is illegal in Islamic societies regarded as prohibited by Islam ठीक है prohibited by Islam अच्छा guys तो आज का lecture इसके साथ ही हमारा wind up होता है ठीक अब हम in coming lectures मैं आपको बता रहा हूँ we are going to discuss other topics of the marriage मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ आपको यहाँ पे हर चीज़ बताने की बस lecture में कुछ चीज़े जो अगर types of marriage function of marriage ठीक है different ways of acquiring the marriage यह चीज़े में कराऊंगा अच्छा और मैं थोड़ा बता दूँगा marriage acts जैसे हिंदू जो marriage act है हमारे पास या Muslim में क्या तरीका है Shia Christianity में क्या है मैं उन चीज़ों को भी additional आपको इसी topic के में addition करने की कोशिश करूँगा और discuss करवा दूँगा ठीक है इस फिफ्ट topic के बाद और thereafter हमारा MCQ series आ जाएगी MCQ of marriage आ जाएगा तो वहाँ पे बिल्कुल आपको clear हो जाएगा at least एक से दो बार इन लेक्चर को देखे और उसके बाद जो चीज़े आपको बोली जाती है उनको भी नोट किजें hope you are enjoying this lecture and see you in the next lecture Allah Hafiz